बेटे देवराज, तीन सवाल पूछूंगा और हर सवाल के सौ रुपये मिलेंगे अगर सही जवाब दोगे तो। ठीक है छोटे लाल, आप तैयार हो?
हाँ। तैयार है।
तैयार हैं।
तीन सवाल तीन सौ रुपए के हैं। तो मेरा पहला सवाल ये है भाई, ऐसी कौन सी बुक है जो कभी छपी ही नहीं?
ऐसी कौन सी बुक है जो कभी छपी ही नहीं?
जो कभी छपी ही नहीं।
हिंट तो दो।
हाँ जी बेटे, अभी हिंट थोड़ी मिलेगा, अभी तो मैंने पूछा है भाई, ऐसी कौन सी बुक है जो कभी छपी ही नहीं? दिमाग तो लगाओ थोड़ा। हाँ
हम्म,
मैं बताऊं?
हाँ जी,
ऐसी कौन सी बुक अभी तक छपी नहीं?
हाँ जी।
वो बुक अभी तक छपी नहीं फिर?
अरे नहीं बेटे, बुक है, ऐसी बुक है जो कभी छपी ही नहीं, जो कभी प्रिंट नहीं हुई। ऐसी बुक का नाम बताओ। बताओ भाई,
ऐसी बुक तो भाई
ना पता।
आपको नहीं पता?
नहीं।
हाँ छोटे लाल।
हिंट हिंट तो दो।
हाँ जी,
नहीं पता। बुक तो सारी ही छपा है, इसी तो कोई भी बुक हो ना जो ना छपती हो।
क्यों फिर मैंने पूछ रखा सोनू, ऐसी कौन सी बुक है जो कभी छपी ही नहीं, मतलब प्रिंट नहीं हुई हुआ?
हिंट तो दे दो।
हिंट दे दूं?
हाँ।
हाँ।
आपकी मम्मी चलाती है उस बुक को।
ये
देखो भाई, हिंट देने के बाद आप लोगों ने हाथ खड़े कर लिए, ये गलत बात है, ये गलत बात है सोनू। दोस्तों आप लोग बताओ, ऐसी कौन सी बुक है जो कभी छपी ही नहीं? और मैंने हिंट दिया है बच्चों को कि आपकी मम्मी उस बुक को चलाती है, तो शायद इनके दिमाग में आ गया पक्का। चलो सबसे पहले देवराज से पूछते हैं।
पैसे।
फेसबुक।
ओ भाई साहब, क्या बात है, क्या बात है।
ये
अगर मैं हिंट नहीं देता तो आप लोगों को ये इसका उत्तर नहीं आता।
नहीं आता।
नहीं आता।
सच में ना देवराज?
हाँ।
हाँ।
तो आपने हिसाब लगा लिया कि मम्मी फोन में चलाती है, तो फोन में तो वही फेसबुक हो है छोटे, है ना? तो इसका सही जवाब वही, ऐसी कौन सी बुक है जो कभी छपी नहीं, वो है फेसबुक। फेसबुक कभी प्रिंट नहीं हुई बेटे, ना कभी छपी, किसी, किसी भी फैक्ट्री में छपी नहीं, वो, वो बनाई गई थी। तो दूसरा पूछ लूं,
पूछो।
पूछ लो।
ये मेरी सहायता था आप उत्तर देंगे, वैसे सौ रुपये जीत गए हो आप, लेकिन वैसे चीटिंग है ये भाई, मेरे से हिंट मत मांगे अगर छोटे।
ठीक है।
क्यों?
नहीं बेटे, आप उत्तर दे देते हो फिर।
ठीक है।
चलो भाई देवराज, मेरा दूसरा सवाल तैयार है। छोटे लाल, दिमाग का यूज करना है बेटे, और आपको भी,
ठीक है।
ठीक है,
आप कभी नहीं बताते उत्तर, बच्चे बताते हैं हमेशा।
मैं बाद में बताऊं, मैं पहला बच्चे बता दे।
चलो ये देखो भाई, एक लाल रंग के पत्थर को नीले रंग के समंदर में डाल दिया जाए तो क्या होगा?
अरे भाई साहब, ये तो बहुत तेज दिमाग का लड़का है।
लाल रंग को नीले रंग के समुंदर में।
एक लाल रंग के पत्थर को नीले रंग के समंदर में डाल दिया जाए तो क्या होगा? तो छोटे ने सबसे पहले हाथ उठाया भाई, छोटे से पूछते हैं भाई।
मछली ऊपर आएगी।
अच्छा, एक लाल रंग का पत्थर अगर समुद्र में हम डाल दें, हाँ, तो मछली ऊपर आएगी?
हाँ। हाँ, हम पत्थर डालेंगे तो वो मछली ऊपर आएगी।
अरे ऐसे कैसे बेटे, अगर समंदर में उस जगह पे मछली नहीं होगी तो फिर?
फिर नहीं पता।
नहीं पता। हाँ जी, आप बताओ।
पत्थर नीचे डूब जाएगा।
क्या बात है, वैसे इसका सही जवाब बिल्कुल देवराज ने दिया है भाई। पत्थर में वजन होता है छोटे, रंग कैसा भी हो पत्थर डूब जाएगा। इसका करेक्ट आंसर दोनों के देवराज ने दिए हैं सही उत्तर।
हाँ।
तो भाई देवराज विनर आज सोनू।
बिल्कुल।
ठीक है, अभी तीसरा पूछ लेता हूं भाई। दो सौ रुपये देवराज जीत चुके हैं छोटे, आपका एक भी पैसा नहीं है ना आपकी मम्मी का। तीसरा पूछूं?
पूछो।
दे दोगे आप छोटे लाल जवाब?
बिल्कुल।
तो सोनू, मेरा तीसरा जो सवाल है ना वो बहुत काम का है आपके लिए, क्योंकि आप उस चीज को हमेशा यूज करते हो हर रोज। ठीक है, आप तैयार हो भाई?
ठीक है।
तैयार है।
दे दोगे इसका जवाब?
हाँ।
तीसरा सवाल देखो मेरा भाई, अपने भारत देश में सबसे महंगा दूध किस जानवर का होता है? बहुत मुश्किल सवाल है वैसे दिखा है छोटे। अपने भारत देश में सबसे महंगा दूध किस जानवर का होता है?
ऊँट का।
आपने ऊंट का बताया।
हाँ।
हाँ जी बताओ।
ऊँट का ही होता है।
एक बात बता दूं, ऊंट कभी दूध नहीं देता।
मतलब ऊँटनी का।
ऊँटनी का। आप?
ऊँटनी का ही।
अच्छा, ऊँटनी का। भाई बच्चों ने बताया है ऊँटनी का दूध सबसे महंगा होता है अपने भारत देश में। तो अभी घरवाली से पूछते हैं।
बकरी का।
बकरी का।
हाँ, जिसके डेंगू हो जाए जब बहुत हजार रुपए किलो भी मिल रहा हो दूध।
नहीं, वो नहीं, वो तो एक अलग बात है, डेंगू हो गया तो मिलता है।
हाँ।
लेकिन अपने भारत देश में सबसे महंगा दूध किस जानवर का होता है? वैल्यू, दूध की वैल्यू जो है वह किस जानवर की, मतलब कौन सा जानवर ऐसा है जो जिसका दूध हमेशा सबसे महंगा बिकता है? ये नहीं कि डेंगू हो गया।
हमेशा।
भैंस का।
भैंस का।
हम्म।
गाय का।
गाय का। भाई गाय का, भैंस का, और घरवाली ने बताया है बकरी का, और बच्चा ने ऊँटनी का भी बताया है। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताओ अपने भारत देश में सबसे महंगा दूध किस जानवर का होता है। आप तीनों के जो उत्तर हैं वे बिल्कुल गलत हैं,
हम्म।
इसका मुझे पता है, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं।
क्योंकि दर्शक बताऊंगे हाँ, कमेंट करके।
कमेंट करके।
अपने भारत देश में सबसे महंगा दूध किस जानवर का होता है दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइयो। और जो भी दिमागदार बंदे हैं भाई, वे इसका सही उत्तर दे पाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है इस बात का। तो सोनू, दर्शकों के ऊपर छोड़ दें इस सवाल को।
हम्म। हाँ बिल्कुल, कमेंट करके जल्दी जल्दी बताओ इसका आंसर क्या है, किसका दूध सबसे महंगा है।
बिल्कुल। तो भाई आज की हमारी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में जरूर बता रहो दोस्तों, शेयर जरूर कर दिया करो। और जो साथी शेयर करा है उनका दिल से धन्यवाद है। बहुत ही आसान उत्तर है इसका, सबसे महंगा दूध किस जानवर का होता है, आप लोग आने कमेंट में बतानी है, ठीक है ना छोटे?
हाँ।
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 तो आप लोग आगे दो सौ रुपये हो गए हैं पक्के, वे मैं आपने दे दूंगा, आप कुछ खरीदारी कर लियो या कुछ खा पी लियो।
ठीक है। करना, शेयर करना, कमेंट करना।
लाइक करना, शेयर करना, राम राम दोस्तों।
राम राम दोस्तों।